Good day to all of you. मैं उम्मीद करता हूँ आपको कल की क्लास में जो पढ़ाया गया था वह याद होगा। आज आप कुछ नया सीखेंगे, लेकिन उससे पहले जो आपको पढ़ाया गया है उसका रिवीजन कर लेते हैं। एरिया विकल्प का उपयोग क्यों करते हैं? एरिया विकल्प के द्वारा आप अपने स्लाइड पर ऑब्जेक्ट या टेक्स्ट को फिल, कलर, ट्रांसपेरेंसी और बिटमैप जैसे ऑप्शंस के कार्यों को कर सकते हैं। लाइन ऑप्शन से क्या-क्या चेंजेस कर सकते हैं? लाइन के द्वारा आप ऑब्जेक्ट्स के लाइन को अलग-अलग डिजाइन में बदल सकते हैं। लाइन को एरो यानी कि एक तीर के व्यू में बदल सकते हैं। एनिमेटेड इमेज कौन से मेन्यू बार में आता है और इसका उपयोग क्यों करते हैं? एनिमेटेड इमेज इंसर्ट मेन्यू में आता है। एनिमेटेड इमेज का उपयोग आप इसीलिए करते हैं क्योंकि जब आप एक से ज़्यादा चित्रों को स्लाइड पर इंसर्ट करके उसे बिना कस्टम एनिमेशन के उसके यूज कर सकते हैं। जब आप इसका यूज करेंगे तो ये अपने आप प्ले होकर आएगा। क्या आप बता सकते हैं टेक्स्ट विकल्प से क्या होता है? इसके द्वारा आप अपने ऑब्जेक्ट के टेक्स्ट को विड्थ, हाइट, स्पेसिंग को spacing to border, word wrap text को चेंज कर सकते हैं। इसके द्वारा अपने टेक्स्ट को एनिमेशन भी दे सकते हैं। क्रॉप पिक्चर का उपयोग क्यों करते हैं? क्रॉप पिक्चर का उपयोग तब करते हैं जब हमें अपने चित्र को काटना हो या उसे छोटा या बड़ा करना हो, तब हम क्रॉप पिक्चर का उपयोग करते हैं। अब आप सभी अपने कंप्यूटर को ऑन करें और फिर बताए गए किसी भी तरीके से फाइल को ओपन करें। आइए अब आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज की क्लास में आप सभी टूल्स और स्लाइड शो मेन्यू के बचे हुए ऑप्शंस के बारे में सीखेंगे। टूल मेन्यू के कुछ ऑप्शन जैसे कि एक्सटेंशन manager, auto correct option के बारे में सीखेंगे। स्लाइड शो मेन्यू के अंदर जो ऑप्शन सीखेंगे वह कुछ इस प्रकार से हैं: rehearse timing, interaction, slide transition और कस्टम स्लाइड शो के बारे में सीखेंगे। क्या आप सभी ने फाइल ओपन कर लिया है? अगर नहीं तो दोबारा से वीडियो की मदद से सीखें। अब आप कुछ स्लाइड को इंसर्ट करें और हर स्लाइड पर अलग-अलग कार्य करें। पहले स्लाइड में दिए गए लाइन को टाइप करें। आप चाहें तो स्लाइड डिजाइन बदल सकते हैं। अगले स्लाइड में आप कोई भी पिक्चर इंसर्ट करके दिखाएं और अगले स्लाइड में कोई भी इमेज को ड्रॉ करके उसके बारे में एक लाइन लिखें। आखिरी स्लाइड को ब्लैंक रहने दें। अगर कोई समस्या हो रही है तो वीडियो को देखें। आइए वीडियो के द्वारा सीखते हैं।
स्लाइड को कैसे इंसर्ट करते हैं और उसके अंदर अलग अलग कार्य को कैसे करते हैं। सबसे पहले स्लाइड पेज में से एक नई स्लाइड को इंसर्ट करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इसके लिए आप सभी माउस या टच पैड के राइट क्लिक करें, फिर न्यू स्लाइड ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें। अगर इसे आप ब्लैंक करना चाहते हैं तो लेआउट में से ब्लैंक स्लाइड को सेलेक्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर इसके अंदर आपको कोई पिक्चर इंसर्ट करना है, पिक्चर इंसर्ट करने के लिए आप सभी को इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक करना है, फिर इसके बाद पिक्चर विकल्प को सेलेक्ट करना है। यहाँ पे फ्रॉम फाइल ऑप्शन है, इसको आप सेलेक्ट कर लें। जहाँ पे भी आपके पिक्चर सेलेक्ट है, जहाँ पे भी आपके पिक्चर सेव है, उस लोकेशन को फाइंड करें। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने पिक्चर फोल्डर को ओपन किया, फिर यहाँ पे पिक्चर्स दिए, कुछ पिक्चर्स दिए हुए हैं। इनमें से आप किसी भी एक पिक्चर को सेलेक्ट कर लें, फिर ओपन पे क्लिक कर दें। जैसे ही ओपन पे क्लिक करेंगे, जिस पिक्चर को आपने सेलेक्ट किया था वह पिक्चर आपकी स्लाइड पे इंसर्ट हो जाएगी, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर से एक नई स्लाइड को इंसर्ट करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया गया, राइट क्लिक करें, न्यू स्लाइड को सेलेक्ट कर लें। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक नई एक नई ब्लैंक स्लाइड इंसर्ट हो चुकी है। अगर इसके अंदर आप कुछ ड्राइंग करना चाहते हैं या इसके डिजाइन चेंज करना चाहते हैं, इसके डिजाइन को चेंज करने के लिए इस पर राइट क्लिक करें और स्लाइड डिजाइन को स्लाइड डिजाइन पे क्लिक कर दें। फिर एक तरह का बॉक्स आ जाएगा, यहाँ लोड लोड पे क्लिक करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर प्रेजेंटेशन बैकग्राउंड को सिलेक्ट कर लें। यहाँ पे अलग अलग आपको डिजाइन दिखाया जा रहा है, किसी भी एक स्टाइल को सिलेक्ट कर लें, फिर ओके पे क्लिक कर दें। अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं एक्सचेंज बैकग्राउंड पेज सेलेक्ट नहीं है, इसीलिए जो आपकी करंट स्लाइड है सिर्फ उसी का डिजाइन चेंज होगा। इसके बाद ओके पे क्लिक कर दें। जैसे ही ओके पे क्लिक करेंगे, जो स्लाइड आपका सेलेक्ट है उसका डिजाइन चेंज हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो आप देख सकते हैं हमने तीन अलग अलग स्लाइड लिए, उसके अंदर अलग अलग कार्य को किए। अब फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करें, फिर से स्लाइड डिजाइन पे सेलेक्ट कर लें। अब हमें पहले वाले स्लाइड के डिजाइन चेंज करना है।
इसके लिए लोड पे क्लिक करें, फिर प्रेजेंटेशन बैकग्राउंड को सेलेक्ट करें, इनमें से किसी भी एक डिज़ाइन को सेलेक्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर ओके के बटन पे क्लिक कर दें। क्लिक करने के बाद ओके पे क्लिक करें तो आप देख सकते हैं जो आपने स्लाइड को सेलेक्ट किया था उसके डिज़ाइन चेंज हो गया है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस प्रकार से आप स्लाइड का डिज़ाइन चेंज कर सकते हैं। आइए अब जानते हैं एक्सटेंशन मैनेजर से क्या कार्य कर सकते हैं। एक्सटेंशन मैनेजर के द्वारा आप ओपन ऑफिस की एक्सटेंशन फाइल को ऐड, रिमूव और अपडेट कर सकते हैं। जैसे कि आप जैसे कि आपने गैलरी के ऑप्शन में बहुत से इमेज देखे होंगे, ये एक तरीके के एक्सटेंशन ऐड करके दिखाई देते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि एक्सटेंशन मैनेजर का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर एक्सटेंशन मैनेजर के बारे में सीखते हैं। जैसे कि आप जानते हैं, एक्सटेंशन मैनेजर की मदद से आप अलग से कोई एक्सटेंशन को डाउनलोड कर सकते हैं। कोई अलग से अगर क्लिप आर्ट आपको ऐड करना है तो उसे आप ऐड कर सकते हैं। इसके लिए आप सभी को टूल्स मेन्यू पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अभी हमने यहाँ पे गैलरी ऑप्शन को सेलेक्ट किया है। यहाँ पे देख सकते हैं जो पहले से ही बाय डिफ़ॉल्ट कुछ क्लिप आर्ट्स दिए हुए हैं। कुछ ऑप्शन जैसे कि एरो, बैकग्राउंड, कंप्यूटर्स, डायग्राम्स, इनके अंदर अलग-अलग प्रकार के क्लिप आर्ट्स हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आप यहाँ पे चाहते हैं कि अलग से इस लिस्ट में किसी दूसरे प्रकार के क्लिप आर्ट्स को ऐड करना चाहते हैं तो इसके लिए आप सभी एक्सटेंशन मैनेजर का उपयोग करेंगे। फिर टूल्स पे क्लिक करें, एक्सटेंशन मैनेजर पे क्लिक करें। इस तरीके का आपके पास एक बॉक्स आ जाएगा जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर गेट मोर इन्फॉर्मेशन, यहाँ पे ऑनलाइन का ऑप्शन है, यहाँ पे जब क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्ट इंटरनेट, यहाँ से इंटरनेट पेज ओपन हो जाएगा। इसके लिए आप सभी के पास इंटरनेट कनेक्शन होना ज़रूरी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग-अलग प्रकार के क्लिप, क्लिप आर्ट्स, कुछ अलग-अलग प्रकार के यहाँ पे एप्लीकेशन ओपन हो गया है। जिस फाइल की भी चाहिए तो आप राइट साइड में देख सकते हैं अलग-अलग फाइल की अलग-अलग एक्सटेंशन दिए हुए हैं। हमें इम्प्रेस का चाहिए तो हमने इम्प्रेस ऑप्शन को सेलेक्ट किया। यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत से प्रकार के एप्लीकेशंस दिया हुआ है।
इनमें से जो भी आपको पसंद है उसे आप सेलेक्ट कर लें, उस पर क्लिक कर दें। जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे डाउनलोड एक्सटेंशन का ऑप्शन आ जाएगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। डाउनलोड एक्सटेंशन पे क्लिक कर दें। जैसे आप क्लिक करेंगे तो ये एक्सटेंशन आपका डाउनलोड होने लगेगा। आप साइड में देख सकते हैं, यहाँ पे ये डाउनलोड हो रहा है। तो आप देख सकते हैं ये जो एक्सटेंशन मैनेजर था ये डाउनलोड हो चुका है। इसको आप चाहें तो यहीं से ओपन कर सकते हैं या फिर डाउनलोड हिस्ट्री में जाके यहाँ पे सो ऑल का ऑप्शन है, यहाँ से जाके इस एक्सटेंशन को आप ओपन कर सकते हैं। जैसे ही इसको ओपन करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं एक्सटेंशन मैनेजर का एक बॉक्स ओपन हुआ है। यहाँ पे ओके पे क्लिक कर दें। क्लिक करने के बाद यहाँ पे इसे ऐड करने का ऑप्शन आएगा। आप सभी ऐड पे क्लिक कर दें। जैसे ही ऐड पे क्लिक करेंगे, जो आपने डाउनलोड किया था, जिस एक्सटेंशन को आपने डाउनलोड किया था उसे सेलेक्ट कर लें। सेलेक्ट करने के बाद ओपन पे क्लिक कर दें। फिर यहाँ ओके पे क्लिक कर दें। अब ये जो एक्सटेंशन है, ये गैलरी विकल्प में ये ऐड हो चुका है। अगर आप इसे डिसेबल करना चाहते हैं तो यहाँ से आप डिसेबल कर सकते हैं। अगर आप इसे हटाना चाहते हैं तो इसे आप यहाँ से रिमूव भी कर सकते हैं। अगर इसे आप अपडेट करना चाहते हैं तो चेक फॉर अपडेट यहाँ पे क्लिक करके इसे अपडेट कर सकते हैं। यहाँ पर हमने फिर से उस एक्सटेंशन को सेलेक्ट किया, ओपन किया और ऐड पे क्लिक करके इसे गैलरी ऑप्शन में ऐड कर लिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब इसे चेक करने के लिए यहाँ से कैंसिल करें। जहाँ पे आपके इम्प्रेस की फाइल है, इम्प्रेस की फाइल को ओपन करें।
अभी यहाँ पर आप चेक करेंगे तो ये ऑप्शन अब अभी आपको दिखाई नहीं दे रहे होंगे। इसके लिए आपको इम्प्रेस की फ़ाइल को रिस्टार्ट करना होगा। इसके लिए आप फ़ाइल को क्लोज कर दें। क्लोज करने के बाद फिर से फ़ाइल को ओपन कर लें। आप किसी भी तरीके से फ़ाइल को ओपन कर सकते हैं। फिर क्रिएट पे क्लिक करें। जो आपकी फ़ाइल है वो ओपन हो जाएगी। अब आप यहाँ पे गैलरी ऑप्शन पे चेक करें, जो आपने एक्सटेंशन को ऐड किया था वो आपको यहाँ पे शो करेगा, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो इसके अंदर जितने भी क्लिप आर्ट्स हैं, जितने भी इमेजेस हैं, वो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे होंगे। आप इनका यूज़ कर सकते हैं अपनी स्लाइड पे। जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, अगर इसे आप स्लाइड पे अप्लाई करना चाहते हैं, इसको सेलेक्ट करें, इंसर्ट पे क्लिक करें, तो ये आपके स्लाइड पे इंसर्ट हो जाएगा। फिर से किसी और सिंबल को आप सेलेक्ट कर लें, उसे इंसर्ट कर लें। जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, यहाँ पे अलग अलग प्रकार के आपको क्लिप आर्ट्स दिखाई दे रहे हैं। इनमें से आप किसी का भी उपयोग कर सकते हैं, उनको आप अपने स्लाइड पे इसका उपयोग कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप एक्सटेंशन मैनेजर का उपयोग कर सकते हैं। आइए अब ऑटो करेक्ट ऑप्शन के बारे में सीखते हैं। क्या आप बता सकते हैं ऑटो करेक्ट विकल्प से क्या होता है? यह एक ऐसा ऑप्शन होता है जिसकी मदद से आप कोई भी रॉन्ग स्पेलिंग लिखते हैं तो यह उस वर्ड से रिलेटेड या उसे सजेस्ट सजेस्टिव वर्ड को उसे रिलेटेड वर्ड में बदल देता है। अगर आप चाहें तो ऑटो करेक्ट ऑप्शन से खुद से भी रिप्लेस कर सकते हैं जिस वर्ड को आप फ्यूचर में रिप्लेस करना है। आइए अब और भी जानकारी वीडियो के द्वारा से लें। आइए वीडियो की मदद से ऑटो करेक्ट विकल्प के बारे में सीखते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने पहले स्लाइड पे क्लिक किया जहाँ पे पैराग्राफ लिखा हुआ है, वहाँ पे आप सभी भी क्लिक कर लें जहाँ पे आपका पैराग्राफ है। फिर टूल्स मेन्यू पे क्लिक करें और ऑटो करेक्ट ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें। तो इस तरीके के बॉक्स दिखाई देगा।
जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, जहाँ पे रिप्लेस का ऑप्शन है वहाँ पे कंप्यूटर को टाइप करें। आप चाहें तो किसी दूसरे वर्ड को भी टाइप कर सकते हैं जिसके साथ आप उसे रिप्लेस करना चाहते हैं। जहाँ पे विद का ऑप्शन है वहाँ पे हमने क्लिक किया और हमने वहाँ पे सी ओ एम टाइप किया, न्यू पे क्लिक किया तो आप देख सकते हैं अभी इस लिस्ट में कंप्यूटर का ऑप्शन भी आगे जो हमने टाइप किया था। अगर आप रिप्लेस में फिर से कोई नए वर्ड को ऐड करना चाहते हैं तो आप फिर से इसे ऐड कर सकते हैं। आप चाहें तो अपना नाम भी टाइप कर सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने एक और वर्ड को टाइप किया, हम यहाँ पे एक नाम टाइप किया। अगर इसके आप कोई इसकी जगह किसी और को रिप्लेस करना चाहते हैं तो आप विद में किसी दूसरे वर्ड को टाइप कर सकते हैं। जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे भरत टाइप किया और विद में हमने पी के वर्ड को टाइप किया। फिर न्यू पे क्लिक करें, ओके पे क्लिक करें। जब भी आप कंप्यूटर वर्ड को टाइप करेंगे, जो हमने सी ओ एम टाइप किया था ये उसके साथ रिप्लेस हो जाएगा। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे कंप्यूटर टाइप किया, जैसे ही हमने स्पेस बार या एंटर बटन को प्रेस किया तो वहाँ पे सी ओ एम लिखा आ गया। इसी तरीके हमने भरत यहाँ पे टाइप किया, जब हमने स्पेस बार बटन को दबाया यहाँ पे जो हमने वहाँ पे टाइप किया था उस वर्ड के साथ रिप्लेस हो गया। फिर से टूल्स मेन्यू पे क्लिक करें। यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे वर्ड्स हैं जो पहले से लिखे हुए हैं। अगर आप इनमें से किसी वर्ड्स को टाइप करेंगे जो पहले से डिफाइन किए गए हैं उसे आप उस वर्ड के साथ रिप्लेस कर सकते हैं। अगर जो आपने अलग से वर्ड्स लिखे हैं उसको आप इस लिस्ट उसको आप इस लिस्ट से हटाना चाहते हैं तो उस वर्ड को सेलेक्ट कर लें, फिर डिलीट पे क्लिक कर दें, फिर ओके पे क्लिक कर दें। चेक करने के लिए फिर से पैराग्राफ पे आएँ, वह नाम टाइप करें जिसे आपने डिलीट किया था। अब देखेंगे ये अब रिप्लेस नहीं हो रहा। फिर से टूल्स मेन्यू पे क्लिक करें, ऑटो करेक्ट ऑप्शन पे सेलेक्ट करें। यहाँ पे एक्सेप्शन ऑप्शन है, इसके अंदर आप देख सकते हैं पहले से शॉर्ट्स में कुछ नाम से लिखे हुए हैं, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है आर डी आर ई सी, ये वर्ड्स पहले से लिखे हुए हैं। आप यहाँ पे चाहें तो अलग से आप कोई शॉर्ट्स कट नेम क्रिएट कर सकते हैं, या जब आप इनके पूरे नाम को टाइप करेंगे तो ये नाम ऐसे लिखा हुआ आ जाएगा। इसी प्रकार से नीचे आप देख सकते हैं words with two initial capitals, यहाँ पे भी दो वर्ड्स जो स्टार्टिंग में कैपिटल्स में लिखे हैं, आप इसमें भी क्रिएट कर सकते हैं। जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे सी एस टाइप किया। अगर आपको इस लिस्ट में लाना है, न्यू पे क्लिक कर दें तो ये लिस्ट में आ जाएगा। फिर यहाँ पे ऑप्शन का ऑप्शन दिया ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं अलग अलग ऑप्शन दिए हुए हैं, use replacement table, correct to initial capital. अगर आपको इन सबको इनेबल करना है अपने पैराग्राफ में तो आप यहाँ से इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि ऑटोमेटिक बोल्ड अंडरलाइन, आप चाहते हैं कि जो आप लाइन या टाइप करें वो ऑटोमेटिक बोल्ड आए तो आप यहाँ से कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप ऑटो करेक्ट ऑप्शन का उपयोग कर सकते हैं। अगला ऑप्शन कस्टमाइज का है। क्या आप जानते हैं कस्टमाइज ऑप्शन से क्या होता है? कस्टमाइज ऑप्शन की मदद से आप मेन्यू बार को कस्टमाइज कर सकते हैं, उसके ऑप्शन को भी कस्टमाइज कर सकते हैं और खुद से भी अपने नाम का मेन्यू बना सकते हैं। यहाँ पर कस्टमाइज का मतलब है कि आप अपने अनुसार किसी भी ऑप्शन को ऐड और रिमूव कर सकते हैं। आइए वीडियो को आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं कि कस्टमाइज ऑप्शन का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर कस्टमाइज विकल्प के बारे में सीखते हैं। जैसे कि आप जानते हैं, कस्टमाइज विकल्प की मदद से आप अपने मेन्यू को कस्टमाइज कर सकते हैं, उसके ऑप्शन को कस्टमाइज कर सकते हैं। इसके लिए आप सभी को सबसे पहले यहाँ पे देखें, हमने एडिट मेन्यू पे क्लिक किया। यहाँ पर आप देख सकते हैं दो ऑब्जेक्ट, दो ऑप्शन है, ऑब्जेक्ट और हाइपरलिंक को। अगर आप चाहते हैं इस ऑप्शन को यहाँ से हटाना, तो हटाने के लिए आप सभी टूल्स मेन्यू पे क्लिक करेंगे, तो उसके बाद कस्टमाइज विकल्प को सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं बाय डिफॉल्ट टूल बार का ऑप्शन सेलेक्ट है, क्योंकि हमें एडिट मेन्यू में से हाइपरलिंक और ऑब्जेक्ट ऑप्शन को हटाना है, इसलिए हमने मेन्यू विकल्प को पहले सेलेक्ट किया, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद हमने यहाँ पे एडिट मेन्यू को सेलेक्ट किया। एडिट मेन्यू को सेलेक्ट करने के बाद आप देखेंगे हम यहाँ पे उस ऑप्शन को ढूंढेंगे जिसे हम हटाना चाहते हैं। हमने ऑब्जेक्ट विकल्प को सेलेक्ट किया। यहाँ से सेलेक्ट करने के बाद मॉडिफाई विकल्प पे सेलेक्ट करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे अलग अलग ऑप्शन है। फिर डिलीट विकल्प को सेलेक्ट करेंगे तो ये ऑप्शन डिलीट हो जाएगा। इसी प्रकार से हाइपरलिंक ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे, फिर डिलीट विकल्प को सेलेक्ट करेंगे। जैसे ही डिलीट पे आप क्लिक करेंगे तो ये दोनों ऑप्शंस जो आपके एडिट मेन्यू बार में थे वहां से ये हाइड हो जाएंगे, वहां से हट जाएंगे। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने एडिट मेन्यू पे क्लिक किया तब आप देख सकते हैं ये दोनों ऑप्शन यहाँ पे नहीं है। इस प्रकार से आप किसी भी मेन्यू के ऑप्शन को कस्टमाइज कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग उसे अरेंज कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं अलग से अपने नाम से मेन्यू क्रिएट करना तो उसके लिए आप सभी टूल्स मेन्यू पे क्लिक करें, फिर कस्टमाइज विकल्प को सेलेक्ट करें।
यहाँ पे देख सकते हैं सेकंड ऑप्शन कीबोर्ड का है। कीबोर्ड के अंदर अलग अलग फ़ंक्शंस दिए हुए हैं, जिनका अलग अलग कमांड है। आप अगर इन कमांड को मॉडिफाई करना चाहते हैं या फिर आप इनको डिलीट करना चाहते हैं या इनको रीसेट रीसेट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं मॉडिफाई और डिलीट का ऑप्शन है। अगर आप किसी कमांड को मॉडिफाई करना चाहते हैं यहाँ से तो आप कर सकते हैं, लेकिन हमें अभी नहीं करना है। हम यहाँ पे एक नए मेन्यू को क्रिएट करेंगे। नए मेन्यू को क्रिएट करने के लिए मेन्यू ऑप्शन को सिलेक्ट करें, फिर न्यू को सिलेक्ट करें। जैसे हमने न्यू ऑप्शन को सिलेक्ट किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे मेन्यू नेम लिखा है, उसके नीचे आप जिस नाम से भी अपना मेन्यू क्रिएट करना चाहते हैं वह नाम यहाँ पे टाइप कर लें। हमने यहाँ पे Computer Shiksha को टाइप किया, फिर दो बटन दिया हुआ है, इससे आप जो आपका मेन्यू है किस पोजीशन पे रखना चाहते हैं उसके ऑर्डर को यहाँ से चेंज कर कर सकते हैं। अगर आपको सबसे पहले रखना है या लास्ट में रखना है तो आप यहाँ से अरेंज कर सकते हैं। फिर यहाँ ऐड पे क्लिक करें। अगर इसके अंदर, इस मेन्यू के अंदर कुछ आप कंटेंट्स को रखना चाहते हैं, जिस कंटेंट्स को भी आप रखना चाहते हैं वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, यहाँ पे अलग अलग प्रकार के ऑप्शंस दिए हुए हैं, अलग मेन्यूज दिए हुए हैं। इनमें से जिस ऑप्शंस को भी आपको चाहिए उस ऑप्शंस को आप सेलेक्ट कर लें, फिर ऐड पे क्लिक कर दें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने फिल कलर ऑप्शन को सेलेक्ट किया, ऐड पे क्लिक किया तो आप देख सकते हो बॉक्स के अंदर फिल कलर आ गया है। हमने स्पेसिंग का ऑप्शन को सेलेक्ट किया। अलग अलग ऑप्शंस यहाँ पे दिए हुए हैं, अलग अलग कंटेंट्स दिए हुए हैं। जिस कंटेंट्स को भी आप अपने मेन्यू में रखना चाहते हैं उसे आप सेलेक्ट कर लें। हमने पैराग्राफ ऑप्शन को सेलेक्ट किया, फिर ऐड पे क्लिक किया। अब हमें इंसर्ट मेन्यू में से कुछ ऑप्शन चाहिए तो हमने इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक किया, यहाँ पे फॉर्मूला विकल्प को सेलेक्ट किया, फिर ऐड पे क्लिक किया। इस प्रकार से आप जिस ऑप्शन को भी आप रखना चाहते हैं उस ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे, फिर ऐड पे क्लिक कर देंगे। वह ऑप्शन आपके मेन्यू के अंदर आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर ओके पे क्लिक कर दें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जिस ऑप्शन को आपने सेलेक्ट किया था वो ऑप्शन यहाँ पे हाईलाइट हो रहा है। उसके बाद ओके के बटन पे क्लिक कर दें। जैसे ही आप ओके के बटन पे क्लिक करेंगे तो आपका जो मेन्यू है वो मेन्यू बन जाएगा और उसके अंदर जो भी आपने ऑप्शंस रखे थे वो ऑप्शंस आपके मेन्यू के अंदर आ जाएगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं, आप अब आप यहाँ पे देख सकते हैं Computer Shiksha का नाम का एक मेन्यू है। जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो जिस ऑप्शंस को हमने ऐड किया था वो सारे ऑप्शंस इस मेन्यू के अंदर है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है।
फिर से टूल्स मेन्यू पे क्लिक करें, कस्टमाइज विकल्प को सेलेक्ट करें। हम यहाँ पे जो हमने मेन्यू बनाया था Computer Shiksha, उसे हमने सेलेक्ट किया। अगर आप इसे मॉडिफाई करना चाहते हैं तो आप यहाँ से मॉडिफाई कर सकते हैं। मेन्यू पे क्लिक किया, यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन ऑप्शन है, मूव, रीनेम या डिलीट। अगर आप मूव करना चाहते हैं या रीनेम करना चाहते हैं या डिलीट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं। हमें इस मेन्यू को यहाँ से हटाना था, डिलीट करना था, तो हमने डिलीट पे सेलेक्ट किया, फिर ओके पे क्लिक कर दिया। तो अब आप देख सकते हैं जो हमने मेन्यू बनाया था वो यहाँ से अब हट गया है। तो इस प्रकार से आप कस्टमाइज विकल्प का उपयोग कर सकते हैं।
क्या आप जानते हैं कि ऑप्शन विकल्प का उपयोग क्यों करते हैं? ऑप्शन विकल्प की मदद से आप अपने ओपन ऑफ़िस के बहुत से ऑप्शन जैसे कि लैंग्वेज, थीम, फॉन्ट कलर और लैंग्वेज को अपने अनुसार सेट कर सकते हैं। और भी अधिक जानकारी के लिए आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं यह कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से ऑप्शन विकल्प के बारे में सीखते हैं। ऑप्शन विकल्प की मदद से आप अपने इम्प्रेस की फ़ाइल में उसको अलग अलग प्रकार से इसे कस्टमाइज़ कर सकते हैं। उसको आप अलग व्यू में भी देख सकते हैं। इसके लिए आप सभी को टूल्स विकल्प पे क्लिक करें, फिर ऑप्शन विकल्प को सेलेक्ट कर लें। इस तरीके के आपके पास एक बॉक्स दिखाई देगा। यहाँ पे आपके पास अलग अलग ऑप्शंस दिखाई दे रहे होंगे। ओपन ऑफ़िस के अंदर user data, general, memory, view, print, अलग अलग प्रकार के पास ऑप्शंस दिखाई दे रहे होंगे। अगर इसके अंदर आप कोई भी इंफॉर्मेशन डालना चाहते हैं यूजर डेटा में तो आप यहाँ से इंफॉर्मेशन टाइप कर सकते हैं। जनरल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको अलग अलग ऑप्शंस दिखाई दे रहे होंगे। Extended tips, help agent, memory में जो इस फाइल की जो टोटल मेमोरी है वो आपको यहाँ पे शो कर रहा होगा। ग्राफिक की कितनी मेमोरीज हैं वो आप यहाँ से अगर चेंज करना चाहते हैं तो चेंज कर सकते हैं। व्यू पे क्लिक करेंगे तो आप जो इसके आइकन है उसके व्यू को बदलना चाहते हैं तो आप उसको यहाँ से कस्टमाइज कर सकते हैं। अगर आपको आइकन को बड़े में देखना है, लार्ज में देखना है तो आप अपने अकॉर्डिंग इसे सेट कर सकते हैं। यहाँ पे हाई कॉन्ट्रास्ट का ऑप्शन है। हाई कॉन्ट्रास्ट से कि आपके जो विजिबिलिटी है ऑप्शन कितना देखना चाहते हैं वो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। हमने हाई कॉन्ट्रास्ट ऑप्शन को सेलेक्ट कर लिया। फिर आइकन मेन्यू में ऑप्शंस दिए हुए हैं। हाइड करना चाहते हैं तो आप उस मेन्यूज को आप हाइड भी कर सकते हैं। यहाँ पे अलग अलग प्रकार के आपको ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे, आप उसको अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज कर सकते हैं। यहाँ पे माउस की पोजीशन दिया हुआ है कि आपको किस तरीके की पोजीशन दिया हुआ है। डिफ़ॉल्ट बटन डायलॉग, तो आप यहाँ के माउस के पोजीशन को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर इन चेंजेस को आप अप्लाई करना चाहते हैं तो ओके के बटन पे क्लिक कर दें। जैसे आप ओके के बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं जो आपने चेंजेस किए थे, जो आइकन्स थे वो अलग प्रकार के दिखाई दे रहे होंगे। हमने हाई कॉन्ट्रास्ट ऑप्शन को सेलेक्ट किया था तो आप देख सकते हैं ये ज़्यादा डार्क दिखाई दे रहा है, क्लियर दिखाई नहीं दे रहा।
आप चाहें तो इसको अगर आप पहले जैसे करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करें हाई कॉन्ट्रास्ट ऑप्शन पे, फिर ऑटोमेटिक ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें। तो जो आपका विकल्प है, जो ऑप्शन है मेन्यू के, वो पहले जैसे आ जाएँगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। आप ऑप्शन की मदद से अलग अलग प्रकार की सेटिंग कर सकते हैं। प्रिंट की सेटिंग करना है तो आप प्रिंट की भी सेटिंग कर सकते हैं। जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, यहाँ पे अलग अलग प्रिंटर की सेटिंग दी हुई है, प्रिंट टू फ़ाइल अलग अलग ऑप्शन दिया हुआ है। यहाँ पे प्रिंट में reduce transparency, reduce gradient, reduce bitmap, इन सब ऑप्शन को आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। फिर यहाँ से क्लोज कर दें, फिर से टूल्स विकल्प को सेलेक्ट करें, ऑप्शन विकल्प को सेलेक्ट कर लें। यहाँ पे कलर का ऑप्शन दिया हुआ है, फॉन्ट्स का ऑप्शन दिया हुआ है। अगर आपको कलर को कस्टमाइज करना चाहते हैं तो आप कलर को कस्टमाइज कर सकते हैं। उसे अपने नाम, किसी कलर को आप अगर अपने नाम से देना चाहते हैं तो उसको रीनेम भी कर सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने एक कलर को सिलेक्ट किया, उसे हम रीनेम करना चाहते हैं तो हमने अलग नाम यहाँ पे टाइप किया, फिर ऐड पे क्लिक कर दिया। अगर इसके अंदर कोई मॉडिफाई करना चाहते हैं, अलग से कलर को इंसर्ट करना चाहते हैं तो आप मॉडिफाई कर सकते हैं, एडिटिंग कर सकते हैं, या फिर डिलीट करना चाहते हैं तो आप डिलीट भी कर सकते हैं। यहाँ से किसी भी कलर को आप पिक कर लें, जो आप अलग से कलर बॉक्स के अंदर किसी कलर को आप देखना चाहते हैं तो आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पर हमने ऐड पे क्लिक किया, फिर नेम पूछने को, नेम सेव करने को कह रहा है तो आप किसी भी नाम यहाँ पे टाइप करें जिस नाम से आप अपने कलर को देखना चाहते हैं, फिर ओके पे क्लिक कर दें। अब line and filling tool bar में आप उस कलर के ऑप्शन को सेलेक्ट करें जो आपने अलग से नाम टाइप किया था वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। उस कलर को आप किसी भी ऑब्जेक्ट पे अप्लाई भी कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर से व्यू विकल्प को सेलेक्ट कर लें। यहाँ पे फॉन्ट्स दिया हुआ है, अगर फॉन्ट्स के अंदर आपको कोई चेंजेस करना है तो आप यहाँ से चेंजेस कर सकते हैं। अगर आप अलग से कोई फॉन्ट स्टाइल को इंसर्ट या क्रिएट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से क्रिएट कर सकते हैं। अगर बाय डिफ़ॉल्ट जो पहले से फॉन्ट्स नेम दिए हुए हैं उसे अगर किसी दूसरे फॉन्ट नेम के साथ रिप्लेस करना चाहते हैं, उसे बदलना चाहते हैं तो आप यहाँ से बदल सकते हैं। यहाँ पे फॉन्ट सेटिंग है, फॉन्ट सेटिंग को भी आप चेंज कर सकते हैं, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे अलग अलग आपको स्टाइल दिया हुआ है, आप इनमें से किसी एक स्टाइल को सेलेक्ट कर सकते हैं। Default font default font size जो होता है आप उसको भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। हमने यहाँ पे 15 क्लिक किया तो आप देख सकते हैं जो भी फॉन्ट होगा, ये जो फॉन्ट का साइज है 15 से ही स्टार्ट होगा। आप इसे आप सेट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग।
जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे हम फॉन्ट नेम देख रहे हैं जो जिसे हमने रिप्लेस किया था, उस नेम को हमने सर्च किया, उसे अपने पैराग्राफ पे अप्लाई किया। फिर से टूल्स मेन्यू पे क्लिक करें, ऑप्शन विकल्प पे जाएं, सिक्योरिटी का ऑप्शन है। यहाँ पे आप मास्टर पेजेस पे आप सिक्योरिटी लगा सकते हैं, उसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं। आप चाहें तो मैक्रो के ऊपर भी सिक्योरिटी लगा सकते हैं। यहाँ पे मैक्रो पे अगर सिक्योरिटी लगाएंगे तो जब भी कोई मैक्रो इंसर्ट करेगा उसके लिए पासवर्ड पूछेगा। हमने यहाँ पे पहले से ही सिक्योरिटी ऑप्शन का उपयोग किया हुआ था। जैसे ही इस ऑप्शन पे क्लिक करें तो एंटर पासवर्ड का ऑप्शन आ रहा है। जब तक हम इसके अंदर पासवर्ड को टाइप नहीं करेंगे तब तक आप इसे ओपन नहीं कर सकते। हमने यहाँ पे पासवर्ड को टाइप किया, ओके पे क्लिक कर दिया। अगर आप इस पासवर्ड को सेट करना चाहते हैं या दूसरे पासवर्ड को आप डालना चाहते हैं तो आप यहाँ पे उसे सेट कर सकते हैं। अगला ऑप्शन अपीयरेंस का है। यहाँ पे आप अपने डॉक्यूमेंट को किस तरीके से देखना चाहते हैं, कोई थीम लगाना चाहते हैं तो आप उसे थीम लगा सकते हैं। यहाँ पे अगर कोई कलर आप लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ से देख सकते हैं, बैकग्राउंड कलर तो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। यहाँ पे अलग अलग प्रकार के कलर दिए हुए हैं। अगर ड्राइंग के अंदर या प्रेजेंटेशन के अंदर आप कुछ चेंजेस करना चाहते हैं, कलर देखना चाहते हैं तो आप यहाँ से पेज पे आप लगा सकते हैं। अगर आप ग्रिड के कलर को बदलना चाहते हैं तो आप ग्रिड के कलर भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। फिर से टूल्स विकल्प पे क्लिक करें, ऑप्शन पे क्लिक करें। अगला option online Java online update का, अगर आप इसे अपडेट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप कर सकते हैं। अगला ऑप्शन लोड एंड सेव का है। जनरल पे आप क्लिक करें तो यहाँ पे लोड के अंदर अलग अलग ऑप्शंस दिए हुए हैं। Load user specify setting with document, load printer setting. अगर आप चाहते हैं यहाँ पे कोई टाइम डिफाइन करना चाहते हैं कि आपका डॉक्यूमेंट कितने देर बाद रिफ्रेश होता रहे, वो ऑटोमेटिक सेव होता रहे, तो आप यहाँ से चेंजेस कर सकते हैं। हमने यहाँ पे ऑलवेज क्रिएट बैकअप कॉपी किया है। फिर यहाँ पे आपको टाइम दिखाया जा रहा है कितने देर के बाद आप उस डॉक्यूमेंट को रिफ्रेश करना चाहते हैं, उतनी देर बाद ये डॉक्यूमेंट ऑटोमेटिक सेव होता रहेगा।
यहाँ पे डॉक्यूमेंट टाइप है, जो चेंजेस आप किस डॉक्यूमेंट पे चाहते हैं, प्रेजेंटेशन, स्प्रेडशीट या राइटर, जिस भी डॉक्यूमेंट पे आपको चाहिए उस डॉक्यूमेंट को यहाँ पे सेलेक्ट कर लें। अगला ऑप्शन लैंग्वेज सेटिंग का है। लैंग्वेज सेटिंग के अंदर आप बाय डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज आपको उसको सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपको बाय डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज कौन सा होना चाहिए, वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, यहाँ पे अलग अलग प्रकार के लैंग्वेज दिए हुए हैं, तो आप उनको यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। डेसिमल सेपरेटर की आप इसका यूज़ कर सकते हैं, जब भी आपको स्पेस करेंगे तो अगर डेसिमल के साथ आए तो आप इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। लैंग्वेज फॉर डॉक्यूमेंट, आप कौन सा डॉक्यूमेंट यूज़ कर रहे हैं उस डॉक्यूमेंट के अंदर किस कौन सा लैंग्वेज बाय डिफ़ॉल्ट आना चाहिए वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे अलग अलग प्रकार के ऑप्शंस दिए हुए हैं, आप अपने अकॉर्डिंग उसे चेक कर सकते हैं। यहाँ पे ऑप्शन में आपको चेक स्पेलिंग दिया हुआ है, अगर आप स्पेलिंग चेक करना चाहते हैं, जैसे आप कोई भी टाइप करते हैं, कोई भी अगर रॉन्ग वर्ड टाइप करते हैं, अगर उसको स्पेलिंग चाहते हैं कि वो शो करे तो आप यहाँ से कर सकते हैं। ग्रामर चेक करना चाहते हो तो आप ग्रामर के ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें। यहाँ पे बहुत प्रकार के ऑप्शंस दिए हुए हैं, आप उनको अनेबल डिसेबल कर सकते हैं। अगर इन सभी ऑप्शंस को अप्लाई करना है तो ओके के बटन पे क्लिक कर दें। अगला ऑप्शन ओपन ऑफ़िस इम्प्रेस का है, ये इसके बारे में आप जान चुके हैं। अगर इसके अंदर कोई भी आपको चेंजेस करना है, इसके अपीयरेंस को चेंजेस करना है, जो स्लाइड का व्यू है उसको बदलना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। फिर व्यू का ऑप्शन है, अगर आपको रूलर विजिबल करना है तो आप यहाँ से विजिबल कर सकते हैं। क्या क्या आपको डिस्प्ले करना है आपकी स्लाइड पे वो आप यहाँ पे दिखा सकते हैं। यहाँ पर अभी देख सकते हैं हमने ग्रिड ऑप्शन को अप्लाई किया। अगर रूलर विजिबल करना चाहते हैं इसको क्लिक कर लें। गाइड्स का ऑप्शन है, गाइड्स का ऑप्शन को आप कर सकते हैं। अगर ग्रिड के अंदर आप कोई चेंजेस करना चाहते हैं, जैसे कि आप जानते हैं ग्रिड ऑप्शन को जब हम शो करते हैं तो लाइन बना आता है, अगर उसके लाइन को आप चेंजेस करना चाहते हैं तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। उसके पैटर्न को आप चेंज कर सकते हैं कि जो लाइन का पैटर्न हो किस स्टाइल में आना चाहिए, हॉरिजॉन्टल आना चाहिए, वर्टिकल आना चाहिए, किस तरीके से वो सब डिवीजन यहाँ का ऑप्शन दिया हुआ है कि किस तरह से वो डिवाइड करे, जो बॉक्सेस बन के आते हैं उसके बीच में कितना गैप होना चाहिए, वो चीज़ें आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। यहाँ से उसके एंगल को भी आप चेंज कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इन सभी ऑप्शंस को अप्लाई करने के लिए यहाँ से सेट करने के बाद आपको ओके के बटन पे क्लिक करना होगा।
आप देख सकते हैं जैसे हमने ओके के बटन पे क्लिक किया तो इस जो ग्रिड के अंदर हमने चेंजेस किया था, वो ऑप्शन यहाँ पे अप्लाई हो गया है। फिर से टूल्स विकल्प पे क्लिक करें, जो चेंजेस आप करना चाहते हैं ग्रिड्स के अंदर, उसे आप यहाँ से चेंज करें, जैसा कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर ओके पे क्लिक कर दें, जो भी चेंजेस आपने किए वो चेंजेस आपको यहाँ पे दिखाई देंगे, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। फिर टूल विकल्प पे क्लिक करें, ऑप्शन पे क्लिक करें, प्रिंट का ऑप्शन दिया हुआ है। आप बाय डिफ़ॉल्ट कैसा आपको प्रिंट चाहिए, डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करेंगे तो जैसे नॉर्मल प्रिंटिंग आता है वैसा आएगा। ग्रे स्केल पे करेंगे तो आपको जो भी प्रिंट है वो ग्रे कलर में आएगा। ब्लैक एंड व्हाइट में करेंगे तो यहाँ से ब्लैक एंड व्हाइट में आएगा। इसे आप सेट कर सकते हैं। प्रिंट ऑप्शन, अगर प्रिंट पे पेज पे नाम देना चाहते हैं तो नाम, डेट, टाइम, वो आप चीज़ यहाँ, वो चीज़ आप यहाँ से सेलेक्ट। फिर पेज का ऑप्शन है, fit to page, title page, इन सब ऑप्शन को आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर चार्ट के अंदर आप कोई कस्टमाइज करना चाहते हैं चार्ट को तो आप यहाँ से कस्टमाइज कर सकते हैं। अगर बाय डिफ़ॉल्ट चार्ट के कलर को अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो आप इसे चेंज कर सकते हैं। फिर ओके पे क्लिक कर दें। जब आप चार्ट इंसर्ट करेंगे, जो आपने उसके अंदर चेंजेस किए थे, जो कलर आपने सेलेक्ट किए थे, उसी तरीके के आपके चार्ट यहाँ पे बन के आएगा। चार्ट को डिलीट कर दें, फिर टूल्स पे जाएं, ऑप्शन विकल्प को सेलेक्ट करें। अगला इंटरनेट सेटिंग है, इसे हम नहीं करेंगे। इस प्रकार से आप ऑप्शन विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। इसके अंदर जो भी इम्प्रेस के अंदर चेंजेस करना चाहते हैं, फाइल को कस्टमाइज करना चाहते हैं, फॉन्ट को चेंजेस करना चाहते हैं या लैंग्वेज को चेंजेस करना चाहते हैं या इसके व्यू को चेंजेस करना चाहते हैं, कस्टमाइज करना चाहते हैं, तो आप यहाँ से कर सकते हैं। अब आप सभी स्लाइड शो के बचे हुए विकल्प का उपयोग करना सीखेंगे। क्या आप जानते हैं इंटरेक्शन ऑप्शन का उपयोग क्यों करते हैं? इंटरेक्शन का उपयोग आप जब कर सकते हैं, मान लीजिए अगर आप स्लाइड शो देख रहे हैं, अब आप चाहते हैं अब आप माउस से क्लिक करें तो आपका presentation first slide last slide से दोबारा स्टार्ट हो जाए। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं इंटरेक्शन ऑप्शन का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर इंटरेक्शन ऑप्शन के बारे में सीखते हैं। इसके लिए आपको, आप सभी को जहाँ पे आपने पैराग्राफ या टाइटल लिखा है उस स्लाइड को सेलेक्ट कर लें।
जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने फ़र्स्ट स्लाइड को सेलेक्ट किया। इसके टाइटल में हम कुछ टाइप करेंगे, क्योंकि हमने टाइटल में कुछ टाइटल नहीं दिया था। हमने यहाँ पे सी एस टाइप किया। हमने यहाँ पे सी एस टाइप किया, फिर स्लाइड शो पे क्लिक किया और इंटरेक्शन ऑप्शन को सेलेक्ट कर लिया। तो इस प्रकार से एक बॉक्स आ जाएगा। यहाँ पे एक्शन एट माउस क्लिक पे अलग अलग एक्शंस दिए हुए हैं, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। अगर आपको यहाँ से फ़र्स्ट स्लाइड पे जाना है या लास्ट स्लाइड पे जाना है, उनमें से किसी भी एक्शन को आप सेलेक्ट कर लें। हमने यहाँ पे गो टू लास्ट स्लाइड पे क्लिक किया और फिर ओके के बटन पे क्लिक कर दिया। जब हम इसे स्लाइड शो के रूप में देखेंगे, जब हम इस बटन पे क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिक लास्ट स्लाइड पे आ जाएगा। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने स्लाइड शो किया, हमने सी एस पे क्लिक किया। यहाँ पे यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिक लास्ट स्लाइड पे आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर से फ़र्स्ट स्लाइड को सेलेक्ट कर लें, जो टाइटल दिया उसे सेलेक्ट कर लें, स्लाइड शो पे क्लिक करें, इंटरेक्शन ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें। फिर किसी दूसरे एक्शन को आप सेलेक्ट कर लें। हमने यहाँ पे एग्जिट प्रेजेंटेशन ऑप्शन को सेलेक्ट किया, फिर ओके पे क्लिक कर दिया। जब हम स्लाइड शो करेंगे और इस विकल्प को सी एस पे जब हम क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिक स्लाइड शो से बाहर आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर से इसे सेलेक्ट करें, स्लाइड शो पे क्लिक करें और इंटरेक्शन ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें। एक्शन एट माउस क्लिक, यहाँ पे दूसरे किसी एक्शन को आप सेलेक्ट करें। हमने गो टू डॉक्यूमेंट ऑप्शन को सेलेक्ट किया। अब आपको किस डॉक्यूमेंट पे जाना है, किस डॉक्यूमेंट को आप चाहते हैं ओपन करना, ब्राउज पे क्लिक करें, किसी दूसरे डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे एक वीडियो को सेलेक्ट किया, फिर ओपन पे क्लिक कर दिया, ओके पे क्लिक किया, फिर स्लाइड शो को हमने, फिर हमने यहाँ पे स्लाइड शो किया। जैसे हमने स्लाइड शो किया, यहाँ पे आप देखते हैं ये स्क्रीन आ गया है। जब आप सी एस पे क्लिक करेंगे, जो हमने दूसरे वीडियो को ऐड किया था वो वीडियो यहाँ पे ऑटोमेटिक प्ले होने जाएगा, प्ले होने लग जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर इसे क्लोज कर दें और स्लाइड शो से बाहर आ जाएं। इस प्रकार से आप इंटरेक्शन विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। क्या आप जानते हैं स्लाइड ट्रांजिशन का उपयोग क्यों करते हैं?
स्लाइड ट्रांजिशन का उपयोग आप जब करेंगे, अगर आप किसी प्रेजेंटेशन में टेक्स्ट के अलावा स्लाइड पर भी अलग अलग इफेक्ट शो हो तो आप इसीलिए स्लाइड ट्रांजिशन का उपयोग कर सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं स्लाइड ट्रांजिशन का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर स्लाइड ट्रांजिशन के बारे में सीखते हैं। स्लाइड ट्रांजिशन की मदद से आप स्लाइड पे और ये पैराग्राफ पे अलग अलग प्रकार के इफेक्ट्स को लगा सकते हैं। उसके साथ में साउंड्स को भी, साउंड इफेक्ट भी लगा सकते हैं। इसके लिए आप सभी को सबसे पहले स्लाइड ऑफ स्लाइड शो विकल्प को सेलेक्ट करें। जैसे आप सेलेक्ट करेंगे तो राइट साइड में आप देख सकते हैं स्लाइड ट्रांजिशन का ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे आपको अलग अलग प्रकार के इफेक्ट्स दिए हुए हैं। आप, आपको जिस स्लाइड पे भी लगाना है उस स्लाइड को सेलेक्ट करें और उस इफेक्ट को सेलेक्ट कर लें। आप नीचे में देखेंगे यहाँ पे साउंड का ऑप्शन दिया हुआ है। अगर आप चाहते हैं स्लाइड के शो के साथ में साउंड भी प्ले हो तो आप यहाँ से साउंड को सेलेक्ट कर सकते हैं। जब आपका स्लाइड चेंज होगा तो ऑटोमेटिक साउंड के साथ ये चेंज होता जाएगा। इसी प्रकार से आप दूसरे स्लाइड को सेलेक्ट करें, इस पर कोई दूसरे इफेक्ट को लगाएं और यहाँ से आप साउंड को भी सेलेक्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इसी प्रकार से तीसरे स्लाइड को सेलेक्ट करें, उस पर कोई से भी इफेक्ट को लगाएं। अगर आप इस पर साउंड इफेक्ट लगाना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करें। यहाँ पे अलग अलग प्रकार के साउंड इफेक्ट हैं, इनमें से किसी एक को सेलेक्ट कर लें। अगर आप साउंड हटाना चाहते हैं तो नो साउंड पे क्लिक कर दें तो साउंड यहाँ से हट जाएगा। या फिर आप अलग से कोई साउंड को ब्राउज करना चाहते हैं, अलग से आपने कहीं सेव कर रखा है उसे इंसर्ट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से स्लाइड पे लगा सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जब आप स्लाइड शो करेंगे, जो अपने इफेक्ट्स को लगाया था वो आपके स्लाइड पे दिखाई देंगे और साथ में जो अपने साउंड को जो साउंड लगाया था वह भी आपको यहाँ पे सुनाई देगा। तो इस प्रकार से आप ट्रांजिशन का उपयोग कर सकते हैं, स्लाइड ट्रांजिशन का उपयोग कर सकते हैं। क्या आप जानते हैं कस्टम स्लाइड शो क्या होता है? कस्टम स्लाइड शो का उपयोग आप उस समय करते हैं जब आपके पास बहुत से स्लाइड हैं और आप चाहते हैं कि उन सभी स्लाइड में से जो देखना चाहते हैं सिर्फ और सिर्फ वही शो हो, तो आप कस्टम स्लाइड का उपयोग करेंगे। आइए अब कस्टम स्लाइड का उपयोग कैसे करते हैं वीडियो की मदद से सीखते हैं। आइए वीडियो के द्वारा कस्टम स्लाइड के बारे में सीखते हैं।
इसके लिए सबसे पहले एक और स्लाइड को इंसर्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे एक और स्लाइड को इंसर्ट किया, उसे ब्लैंक किया। अब इसके अंदर कोई सी भी ड्राइंग कर लें। यहाँ पे ग्रिड लगा हुआ था, हमने ग्रिड ऑप्शन को हाइड किया। फिर ड्राइंग टूल बार में से एक ड्राइंग को हमने सेलेक्ट किया और एक शेप को यहाँ पे ड्रॉ कर लिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर थर्ड स्लाइड को हमने सेलेक्ट किया, इसे भी ब्लैंक किया और इसके अंदर भी हमने एक ड्राइंग को ड्रॉ किया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आप चाहते हैं एक और स्लाइड को इंसर्ट करना तो आप एक और स्लाइड को इंसर्ट कर सकते हैं। इसके अंदर भी कोई एक ड्राइंग बना लें। अगर आप फॉर्मेटिंग करना चाहते हैं तो फॉर्मेटिंग भी कर सकते हैं। अब आप देख सकते हैं हमारे पास टोटल पाँच स्लाइड हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अपने अनुसार अलग अलग स्लाइड नंबर को चेंज करेंगे। इसके लिए सभी, आप सभी को स्लाइड शो पे क्लिक करना है। एक बॉक्स आ जाएगा, फिर कस्टम स्लाइड ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें। यहाँ पे न्यू का ऑप्शन है, आप जिस नाम से भी क्रिएट करना चाहते हैं वो नाम यहाँ पे टाइप कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे सी एस टाइप किया। आप यहाँ पे देख सकते हैं एग्जिस्टिंग स्लाइड में जितने आपने स्लाइड को टाइप की, जितने आपने स्लाइड को इंसर्ट किया था वो स्लाइड यहाँ पे आपको दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे फर्स्ट स्लाइड को सिलेक्ट किया तो आप देख सकते हैं सिलेक्टेड स्लाइड में यहाँ पे फर्स्ट आ गया। फिर उसके बाद हम चाहते हैं इसके बाद फाइव स्लाइड आए तो हमने फाइव स्लाइड को सिलेक्ट किया। उसके बाद सेकंड स्लाइड आए तो हम यहाँ से अपने एक मर्जी से हमने एक ऑर्डर को यहाँ पे सिलेक्ट किया। आप चाहें तो किसी भी ऑर्डर में अपने स्लाइड शो को देख सकते हैं। तो इस प्रकार से हमने one five two four three इस ऑर्डर में हमने स्लाइड को अरेंज किया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जब ओके पे क्लिक करेंगे तो ये आपका क्रिएट हो जाएगा। अगर इसको आप इसी ऑर्डर में देखना चाहते हैं तो स्टार्ट पे स्टार्ट पे क्लिक कर दें। जब आप स्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो जो आपने ऑर्डर को अरेंज किया था आपका स्लाइड शो उसी ऑर्डर में शो होगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं उसी ऑर्डर में आपका स्लाइड शो प्ले हो रहा है। पहले नंबर पे पहले स्लाइड, फिर फिफ्थ स्लाइड, जिस ऑर्डर में हमने सेलेक्ट किया था उसी ऑर्डर में यह स्लाइड शो हो रहा है।
अगर जो आपने ऑर्डर को सेलेक्ट, जो अलग से ऑर्डर को आपने क्रिएट किया था उसे आप डिलीट करना चाहते हैं तो आप इसे डिलीट भी कर सकते हैं, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर से टूल्स मेन्यू स्लाइड शो पे क्लिक करें और कस्टम स्लाइड ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें। तो इस तरीके के आपके पास बॉक्स आएगा जो आपने पहले से जिस नाम से क्रिएट किया था, आप उसे अगर रिमूव करना चाहते हैं या एडिट करना चाहते हैं तो आप इसके अंदर एडिट भी कर सकते हैं, फिर से इसके ऑर्डर को चेंज कर सकते हैं। अगर आप इसे डिलीट करना चाहते हैं तो इस डिलीट बटन पे क्लिक कर दें, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने इसको सेलेक्ट किया और डिलीट पे क्लिक कर दिया तो वो डिलीट हो गया। अगर कॉपी करना चाहते हैं तो आप इसे कॉपी भी कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप कस्टम स्लाइड का उपयोग कर सकते हैं। क्योंकि आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है, अब आप सभी अपने कंप्यूटर को शट डाउन करें। आज की क्लास में आप सभी ने टूल्स और स्लाइड शो मेन्यू के बचे हुए ऑप्शंस के बारे में सीखा। टूल्स मेन्यू के कुछ ऑप्शन जैसे कि extension manager, auto correct, slide show menu के अंदर जो ऑप्शन सीखे वह कुछ इस प्रकार से हैं। इंटरेक्शन, स्लाइड ट्रांजिशन और कस्टम स्लाइड शो के बारे में सीखा।